अब जब सल्मान खान की क्यूब लाइट बॉक्स ओफिस पर फ्रॉक हो गई है तो आरोग प्रत्यारोग की शिर्वाद हो गई है सल्मान के एक करीबे मित्र के मुताबिक सल्मान को फिल्म पर भरोजा नहीं था सल्मान कबीर खान के साथ इस फिल्म को करने के जुक नहीं थे एक और स्क्रिप्ट थी जिसे कबीर सल्मान के साथ करना चाहते थे परंतु सल्मान को लगा कि दूसरे प्रोजेक्ट में बहुत अधिक महनत होगी इस वज़ा से सल्मान ने इसे चुन लिया क्योंकि इस फिल्म में फिजिकल महनत सुल्तान और टाइगर जिन्दा है के मुकाबले कम थी सुत्रों के अनुसार सल्मान एक मासूम और अच्छे दिल के इंसान का किरदार करना चाहते थे जो लोगों को करीब लाए भले आदमी का किरदार करने के चकर में सल्मान बहुत आगे निकल गये फिल्म देखने के बाद उन्होंने कबीर से कहा था ये थोड़ा त्यादा हो गया कबीर पर भी फिल्म की असफलता के आरोप लगेंगे इस समय कबीर सवालों से बच्चते खिड रहे हैं